डेबिट क्रेडिट कार्ड वालों के लिए जरूरी सूचना, नए साल में होंगे ये नए नियम, यदि आप डेबिट क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं तो ये खबर आप के लिए बहुत काम की है, दरसे भारत्री रजव बैंक के गवर्णर शक्तिकांदास ने इस बारे में जानकारी दी है कि नए साल में डेबिट क्रेडिट कार्ड के नए नियम लागू होने वाले हैं, जानिए कौन-कौन से नियम बदलने वाले हैं, कार्ड से पेमेंट करने के बदलेंगे नियम, अभी तक आप किसी भी पेमेंट के लिए कार्ड में पिन डाल कर ही पेमेंट क् लेकिन इस नए नियम के मुताबिक अब आप contactless debit और credit card से अधिकतम 5,000 रुपए तक का भुकतान बिना किसी पिन के आसानी से कर सकेंगे। ये सुविधा 1 जनवरी 2021 से पूरे देश में लागो होने जा रही है। अभी तक contactless debit और credit card से केवल अधिकतम 2,000 रुपए का भुकतान बिना पिन के किया जा सकता था। वन नेशन वन कार्ट स्कीम के तहट भारती कंपनी रुपए contactless debit और credit card जारी की थी। इन कार्ट की मदद से आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट से लेकर शॉपिंग मौल तक में बिना पिन डाले आसानी से पेमेंट कर सकते हैं। क्या है contactless transaction एक ऐसी टेकनोलिजी है जिसमें आपको transaction के लिए कार्ट स्वाइब करने की ज़रूरत नहीं होती है। Point of Sale मशीन में खरीदारी की रकम एंटर करने के बाद कार्ट टच करते ही पेमेंट हो जाता है। Contactless transaction टेकनोलिजी वाले कार्ड में कार्ड के उपरी हिस्से में वाइफाई का निशान बना होता है। Contactless transaction के फायदे क्या हैं। Contactless credit कार्ड में दो टेकनोलिजी का इस्तेमाल किया जाता है। पहला Near Field Communication यानि NFC और दूसरा Radio Frequency Identification। जब इस तरह के कार्ड को इस टेकनोलिजी से Last Card Machine के पास लाया जाता है तो पेमेंट अपने आप हो जाता है। मशीन की 2-5 cm की रेंज में भी इस तरह के कार्ड को रखा जाए तो पेमेंट हो सकता है। इससे कार्ड को किसी मशीन में डालने या उसे स्वाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ती ना ही पिन या OTP डालने की ज़रूरत होती है।